नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षकों को मिलेगा उनका बकाया वेतन, शराबबंदी को लेकर Nitish cabine का फैसला। जातिगत जनगणना के लिए कर्मचारियों को दी जा रही है ट्रेनिंग। CRPF ने एक पदों पर निकाली वैकेंसी, आज से आवेदन शुरू। श्रीलंका के खिलाफ पहले टी में चोटिल हुए हार्दिक पांड्या ने दी अपनी हेल्थ अपडेट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षकों को मिलेगा उनका बकाया वेतन। नए साल में बिहार के शिक्षकों को उनका बकाया वेतन मिलने वाला है। बता दें कि नीतीश सरकार के द्वारा इसके लिए 3,350 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। मालूम हो कि सरकार के द्वारा इन पैसों से शिक्षकों और उत्क्रमित मध्य विद्यालयों के साथ साथ ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर और प्रधानाध्यापकों को बकाया वेतन दिया जाएगा, जो पंचायती राज संस्थाओं और नगर निकाय संस्था के अंदर आते हैं। जानकारी के लिए बता दें कि सरकार के द्वारा जो पैसे जारी किए गए हैं उनमें से बारह दशमलव एक नौ करोड़ रुपए दिसंबर महीने के वेतन के लिए जारी किया गया है। सरकार के इस फैसले के बाद राज्य के लगभग ढाई लाख से ज्यादा शिक्षकों को उनका बकाया वेतन मिल सकेगा। Kolkata से Patna City पहुंचा Ganga Vilas Cruise. विलास क्रूज आज Kolkata से 80 विदेशी पर्यटकों को लेकर Patna City पहुंचा है। इस दौरान इस क्रूज ने लगभग 3200 किलोमीटर जलमार्ग की यात्रा की और Patna City के गायघाट स्थित बंदरगाह पहुंचा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विलास क्रूज आधुनिक तकनीक से लैस है और साथ ही इस क्रूज में पांच सितारा होटल व रेस्टोरेंट है। यह क्रूज गंगा के रास्ते से पटना से वाराणसी पहुंचेगा। मालूम हो कि इस क्रूज से प्रधानमंत्री मोदी भी 13 जनवरी को काशी से असम के डिब्रूगढ़ जाएंगे। वाइस प्रेसिडेंट सैदामणि माथुर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार विलास क्रूज असम पहुंचने में बावन दिन लगेंगे और फिर बांग्लादेश पहुंचेगी। वहीं इस क्रूज पर यात्रियों के मनोरंजन के लिए संगीत कार्यक्रम भी चलता है। मगध विवि की समस्याओं को लेकर शिक्षा मंत्री ने कही ये बात। बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने मगध विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों के द्वारा परीक्षा परिणाम जारी करने से लेकर तमाम परेशानियों को लेकर आश्वस्त किया है। उन्होंने विद्यार्थियों से कहा है कि सत्र नियमित करने के लिए अभी हाल ही में एक टीम का गठन किया गया है, जिसकी रिपोर्ट एक हफ्ते में आ जाएगी, जिसके बाद इस रिपोर्ट को राजभवन भेजकर समस्या का समाधान निकाला जाएगा। उन्होंने कहा कि आप सभी चार माह रुके, इसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। हालांकि फिर भी विद्यार्थी उनकी बातों से सहमत नहीं हुए, लेकिन बाद में समझाने के बाद उन्होंने अपना धरना प्रदर्शन खत्म किया। CRPF ने एक पदों पर निकाली वैकेंसी, आज से आवेदन शुरू। वैसे युवा जो सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं, ये खबर उनके लिए है। दरअसल केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी कि CRPF के द्वारा कुल एक पदों पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें Head Constable के 1315 पद और Assistant Sub Inspector Steno के एक पद शामिल है। वैसे अभ्यर्थी जो आवेदन करने के इच्छुक हैं वे W W dot C R P F dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की तारीख की शुरुआत 4 जनवरी 2023 से की गई है, जो कि 25 जनवरी 2023 तक चलेगी। मालूम हो कि जनरल और ओबीसी के लिए आवेदन शुल्क सौ रुपए निर्धारित किए गए हैं। वहीं शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए आवेदन शुल्क पूरी तरह निःशुल्क है। शराबबंदी को लेकर नीतीश कैबिनेट का फैसला। बिहार में शराबबंदी को प्रभावी ढंग से लागू किया जा सके, इसके लिए बीते दिन नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में कुछ अहम बातों पर स्वीकृति दी गई है, जिसके तहत अब पटना को चार जोन यानी कि बाढ़, मसौढ़ी, पालीगंज और दानापुर अनुमंडल में बांटा गया है। इन सभी अनुमंडलों को मद्य निषेध एवं उत्पाद क्षेत्र के रूप में चिन्हित किया गया है। इन क्षेत्रों में शराबबंदी को लेकर प्रशासन सशक्त होगा और उक्त कानून का सफल क्रियान्वयन होगा। इसके साथ ही इसके लिए एक सौ छत्तीस राजपत्रित अराजपत्रित पदों का भी सृजन किया जाएगा। बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में मिले तीन नए corona मरीज। बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में उनचास हजार दो सौ इकतालीस corona के सैंपल जांच किए गए, जिसमें तीन नए केस सामने आए हैं। नया संक्रमित गया जिले से मिला है, जिनका फिलहाल इलाज चल रहा है, जिसके बाद वर्तमान में प्रदेश में एक्टिव केस की संख्या 16 है। बता दें कि बिहार में corona मरीजों का रिकवरी प्रतिशत अंठानवे दशमलव पाँच पाँच तीन है। इस बात की जानकारी बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा ट्वीट शेयर कर दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा दिए गए निर्देश के बाद अभी राज्य में जो भी लोग corona पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, उनका जीनोम सीक्वेंसिंग आईजीआईएमएस में कराना सुनिश्चित कराया जा रहा है। नवादा की शुभलक्ष्मी को मिला खेल रत्न पुरस्कार। मंगलवार को कांके रोड स्थित सीएमपीडीआई के मयूरी सभागार में मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा की 120वीं जयंती पर उम्मीद फाउंडेशन की ओर से आयोजित जयपाल सिंह मुंडा खेल रत्न अवार्ड 2022 समारोह में राज्य के खिलाड़ियों और अन्य क्षेत्र में विशिष्ट योगदान देने वालों को जयपाल सिंह मुंडा खेल रत्न से सम्मानित किया गया। जिन खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया है उनमें हॉकी खिलाड़ी सलीमा टेटे, निक्की प्रधान, ब्लाइंड क्रिकेटर सुजीत मुंडा, महिला क्रिकेटर खिलाड़ी शुभ लक्ष्मी शर्मा, वुशु की खिलाड़ी गीता खलको, लॉन बॉल का रूपा रानी तिर्की और लवली चौबे का नाम शामिल है। इन खिलाड़ियों में से महिला क्रिकेट खिलाड़ी शुभ लक्ष्मी शर्मा बिहार के नवादा जिले से है, जिन्हें उत्कृष्ट महिला क्रिकेट में अहम भागीदारी निभाने के लिए सम्मानित किया गया है। जातिगत जनगणना के लिए कर्मचारियों को दी जा रही ट्रेनिंग। बिहार में 7 जनवरी से जातिगत जनगणना की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इसे लेकर तैयारियां तेज हो गई है। मिली जानकारी के अनुसार जातिगत जनगणना के लिए गांव से लेकर शहर तक के प्रखंड स्तरीय और नगर स्तर पर प्रखंडों को तीन दिवसीय प्रशिक्षण देने का कार्य प्रारंभ कर दिया गया है। मालूम हो कि जातिगत जनगणना को सरकार दो चरणों में संपन्न करवाएगी, जिसमें से पहले चरण की शुरुआत सात जनवरी से होगी, जो कि इक्कीस जनवरी तक दो हजार तेईस तक चलेगी। वहीं दूसरे चरण की गणना को इकतीस मई दो हजार तेईस तक पूर्ण करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि इस गणना में बिहार के बाहर रहने वाले निवासियों की भी गिनती की जाएगी।
9 जनवरी से पशुओं के मुफ्त टीकाकरण की होगी शुरुआत। बिहार सरकार में मंत्री मोहम्मद अफाक आलम के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पशुओं को बीमारी से बचाने के लिए बिहार सरकार के पशुपालन एवं मत्स्य मंत्रालय की ओर से निःशुल्क टीकाकरण अभियान शुरू किया जा रहा है। बता दें कि इस अभियान की शुरुआत सांसद एवं विधायक तथा सभी पंचायतों के जनप्रतिनिधियों की देखरेख में 9 जनवरी से की जा रही है। बता दें कि मंत्री के अनुसार इस अभियान के तहत राज्य के दो करोड़ सात लाख पशुओं को टीकाकरण करने का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें से एक करोड़ सत्रह लाख पशुओं का टीकाकरण किया जा चुका है। बाकी बचे टीकाकरण की शुरुआत 9 जनवरी से की जा रही है। सीएम की Samadhan yatra पर बोले विजय सिन्हा। 5 जनवरी से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की Samadhan yatra की शुरुआत होने वाली है और ऐसे में बिहार विधानसभा के नेता विपक्ष विजय कुमार सिन्हा ने नीतीश कुमार की इस यात्रा को लेकर अपनी बातें कही हैं। उन्होंने कहा है कि गांधी जी की सात पाप कर्मों को सारे सरकारी भवनों में लिखा गया है और आज नीतीश कुमार उन्हीं पाप कर्मों के सिद्धांत पर बिहार में राजनीति कर रहे हैं। नीतीश कुमार ने सुशासन को कुशासन में बदल कर रख दिया है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जिस Samadhan yatra पर निकल रहे हैं वह उल्टा व्यवधान यात्रा है। इनकी यही यात्रा बिहार से उनकी विदाई की यात्रा होने वाली है। मुख्यमंत्री Samadhan yatra पर निकल रहे हैं और खुद जनता से दूरी बना रहे हैं, तो यह किस तरह की यात्रा होगी। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री की बढ़ाई गई सुरक्षा। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय की सुरक्षा को बढ़ाते हुए अब उन्हें जेड श्रेणी की सुरक्षा दी जा रही है, यानी कि अब उनकी सुरक्षा CRPF के 33 कमांडो के द्वारा की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले नित्यानंद राय को जेड श्रेणी की सुरक्षा तभी दी जाती थी जब वे पश्चिम बंगाल के दौरे पर जाते थे, लेकिन अब उन्हें यह सुरक्षा सारे राज्यों के दौरे के दौरान दी जाएगी। दरअसल हाल ही में खुफिया एजेंसी आईबी के द्वारा केंद्रीय गृह मंत्रालय को एक रिपोर्ट भेजी गई थी, जिसमें कहा गया था कि केंद्रीय गृह मंत्री सहित कई बड़े नेताओं की जान को एक आतंकी संगठन से खतरा है, जिसके बाद सुरक्षा बढ़ाने का यह फैसला लिया गया। भाजपा विधायक श्रेयसी सिंह का वीडियो हुआ वायरल। भाजपा विधायक सह इंटरनेशनल शूटर श्रेयसी सिंह का नाम लेकर इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है। बता दें कि इस वीडियो को लेकर कंट्रोवर्सी होने के बाद श्रेयसी सिंह के द्वारा कुल छह सोशल मीडिया हैंडलर्स के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है, जिसमें बताया गया है कि इन दिनों सोशल मीडिया पर श्रेयसी सिंह के नाम से एक वीडियो वायरल किया जा रहा है, जो असल में एक भोजपुरी एक्ट्रेस यामिनी सिंह का है। और साथ ही उन छह सोशल मीडिया हैंडलर्स में से एक विश्वनाथ शर्मा नामक एक यूजर ने काफी गलत मंशा के साथ उक्त वीडियो को शेयर किया है और उस पर टिप्पणी की है। हालांकि अब पुलिस के द्वारा उन सोशल मीडिया हैंडलर्स को खोजने में जुट गई है। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा में नहीं शामिल होगी जेडीयू। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू शामिल नहीं होगी। वहीं सत्तारूढ़ महागठबंधन की सबसे बड़ी पार्टी Rjd के भी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने को लेकर संशय बना हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश में जेडीयू के नेताओं के द्वारा घोषणा की गई थी कि उनकी पार्टी भी भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होंगी, लेकिन नीतीश कुमार ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा कांग्रेस का आंतरिक मामला है, हम इस यात्रा में शामिल नहीं होंगे। कांग्रेस को अपना कार्यक्रम पूरा करने दे, फिर हम साथ बैठेंगे और विपक्षी एकता पर चर्चा करेंगे। वहीं Rjd प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी के द्वारा कहा गया है कि फिलहाल अभी ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया गया है, यह डिप्टी सीएम के द्वारा तय किया जाएगा।
श्रीलंका के खिलाफ पहले टी में चोटिल हुए हार्दिक पांड्या ने दी अपनी हेल्थ अपडेट। बीते दिन श्रीलंका के खिलाफ खेले जा रहे टी मैच में भारतीय टीम के द्वारा दो रन से जीत हासिल की गई। हालांकि इस मैच में टीम इंडिया के कप्तान हार्दिक पांड्या को कैच पकड़ने के दौरान चोट लग गई थी। ऐसे में उन्होंने अपने हेल्थ को लेकर अपडेट दिया है। उन्होंने कहा कि मेरी तबीयत सही नहीं थी, मैं रात को भी ढंग से सो नहीं पाया था। ऐसा लग रहा था कि मेरे शरीर में पानी की कमी हो गई है, लेकिन अब मैं अगर हंस रहा हूं तो मतलब ये है कि सब कुछ ठीक है। उन्होंने कहा कि अब मुझे ऐसी चोटों की आदत हो गई है, वो केवल क्रैम्प था, मैं बिल्कुल ठीक हूं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए पेट्रोल की कीमत और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नारायण प्रकाश यादव, कविता कुमारी, सचिन कुमार, कन्हैया कुमार, मृत्युंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, कुश कुमार यादव, राम नरेश कुमार, पिक्कू प्रदीप, किसलय राज तिवारी, मुटु रंगीला, भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद नौशद राजा, अजीमा फिरदौस, मोहम्मद अफजल मंसूरी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार सुधाकर सिंह का नीतीश कुमार के खिलाफ दिए गए बयानों से बिहार महागठबंधन पर कोई असर पड़ेगा या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।